आधे का आधा भाग दो half of half part two. आज हम जानेंगे एक आकृति को चार बराबर भाग में कितने तरीके से बांटा जा सकता है।
क्या कर रहे हो पापा?
कल हम लोगों ने अपने खेत को चार हिस्सों में बांटा था ना? अब मैं उसको अलग-अलग तरह से बांटकर देख रहा हूं।
मतलब आप चार से ज़्यादा फ़सल लगाएँगे?
नहीं, चार फसल ही लगाऊंगा।
चार फ़सल के लिए हमने कल अपने खेत को बांटा तो था, फिर आप आज क्यों बांट रहे हैं?
देखो, कल हमने इस तरह बांटा था, लेकिन इस खेत को चार बराबर हिस्सों में और भी कई तरह से बांटा जा सकता है। तो मैं अलग-अलग तरह से बांटकर देखूंगा और फिर जो तरीका सबसे अच्छा लगेगा उसी के अनुसार अपने खेत में फसल लगाऊंगा।
मैं अभी भी समझी नहीं। आप खेत को इसके अलावा भी किसी और तरीके से बांट कर दिखाइए, तभी समझ में आएगा।
देखो, हमको एक खेत के एक चौथाई हिस्से में एक फसल को लगाना है। एक चौथाई हिस्सा निकालने के लिए हम पहले इस पूरे खेत को आधा करेंगे, फिर आधे हिस्से को भी आधा करेंगे।
हाँ,
इसको आधा करने पर हमको ये दो हिस्से मिले हैं। अब इस एक आधे हिस्से को कल हमने इस तरह से आधा किया था, लेकिन इसको हम इस लंबे किनारे की तरफ से भी आधा कर सकते हैं। देखो, इधर से आधा करने के लिए एक लाइन इस तरह बनानी होगी। अब वंदना, तुम बताओ कि यह हिस्सा एक चौथाई हुआ या नहीं?
यह भी आधे का आधा है, इसलिए एक चौथाई तो ये भी हुआ। इसका मतलब इस खेत को चार बराबर हिस्सों में दो तरह से बांट सकते हैं।
नहीं वंदना, सिर्फ दो तरह से नहीं, और भी कई तरह से इस खेत को चार बराबर हिस्सों में बांटा जा सकता है। पहले आप खेत को अलग-अलग तरह से दो बराबर हिस्सों में बांटिए, उसके बाद हम उन आधे हिस्सों को भी अलग-अलग तरह से आधा करेंगे।
ठीक है, एक तरह से तो आधा आप ही कर चुके हैं, मैं इसको तीन और तरह से आधा-आधा कर सकती हूँ। ऐसे, ऐसे और ऐसे।
बिल्कुल सही वंदना। अब इन आधे-आधे हिस्सों को भी कई तरह से आधा कीजिए।
ठीक है, इस पहले वाले आधे हिस्से को हम पहले ही दो तरह से आधा कर चुके हैं, एक छोटे किनारे की तरफ़ से और एक लंबे किनारे की तरफ़ से। इसको दो और तरह से मैं आधा कर सकती हूँ। एक तिरछी रेखा से जो ऊपरी बाएँ कोने को निचले दाएँ कोने से मिलाती है और एक और तिरछी रेखा से जो ऊपरी दाएँ कोने को निचले बाएँ कोने से मिलाती है।
बिल्कुल सही वंदना। अब अगर हम देखें तो सिर्फ इस पहले आधे आधे हिस्से को ही चार अलग अलग तरह से चौथाई हिस्सों में बांटा जा सकता है। देखिए,
अरे हाँ, और अभी तो हमारे पास तीन अलग-अलग तरीके से बटे हुए आधे-आधे हिस्से और बचे हुए हैं।
और इन आधे आधे हिस्सों को भी कई तरह से आधा आधा किया जा सकता है। आप थोड़ा समय लीजिए और सभी को आधा आधा करके मेरे पास ले आइए। फिर निश्चित करेंगे कि किस तरह हमें खेत में फसल को बांटना चाहिए।
ठीक है पापा। देखिए पापा, मैंने इस खेत को इतने तरीके से चार बराबर टुकड़ों में बांटा। आप बताइए क्या ये सभी सही हैं?
देखता हूं। अरे, आपने तो बहुत से तरीकों से खेत को चार बराबर हिस्सों में बांट दिया है। लेकिन देखिए, इनमें से कुछ तरीके एक समान हैं।
अब इनमें से एक तरीका अपनी फ़सल के लिए चुन लेते हैं।
हाँ, तुम बताओ, इनमें से कौन सा तुमको सबसे अच्छा लग रहा है?
मुझे तो ये सबसे अच्छा लग रहा है।
और मुझे यह सबसे अच्छा लग रहा है, क्योंकि यह एकदम साधारण है। लेकिन हम क्यारी को वैसे बांटेंगे जैसा आपको अच्छा लग रहा है।
धन्यवाद पापा।
आज आपने सीखा किसी आकृति को चार बराबर हिस्से में कई तरह से बांटा जा सकता है। वंदना ने एक वर्गाकार आकृति को आठ तरह से चौथाई हिस्सों में बांटा। आप भी एक वर्गाकार पेपर लीजिए और देखिए कि आप कितने तरह से उसके चार बराबर हिस्से कर सकते हैं।